पास आ जाओ थोड़ा।
पहचान गए? हैं? पहचान गए? हैं?
देखिए, एक दोस्त को दूसरे दोस्त से अलग करके और पिंजड़े में कैद करके रखा है। 21 दिन बाद मिलने दिया गया Arif Gurjar को। कानपुर के चिड़ियाघर में जो है सारस को कैद करके रखा गया था और अब Arif Gurjar को पहली बार परमिशन मिला है कि आप सारस से मिल सकते हैं। आज सारस को ऐसा लग रहा है ना, देख के बहुत बुरा लग रहा है।
हम बन रहा बन रहा आप पर इधर पे अच्छा आ रहा है इधर से हाँ।
किस तरह से अपने दोस्त को देखकर बेचैन हो उठा है।
हाँ।
देखिए देखिए कैसे कर रहा है, देखिए बस एक बार गले मिल जाना चाहता है, एक बार टच होना चाहता है, वही फीलिंग के साथ जिस फीलिंग के साथ आरिफ के साथ रहा करता था।
भैया आप लोग भी एक बार आ जाइए।
उड़ने के लिए बोल रहा है, उछलो तो उछल रहा है।
हाँ आप ही का आप ही का भाई।
सारस का जब से Arif Gurjar से अलग किया तब से ये ऐसा चहकना कभी नहीं देखा गया था।
जी जी।
खाना तक नहीं खाता था सही से। हालांकि अभी भी मिलने नहीं देंगे इन लोगों को, अभी भी ये लोग अलग ही रहेंगे।
भैया इसका नाम क्या रखा था आपने?
ऐसे ही Arif Gurjar यहाँ से बेचारा वापस चला जाएगा। लेकिन बताइए, ये इससे और ज़्यादा क्या सबूत चाहिए कि सारस किसके साथ खुश रहेगा?
अरे भैया एक मिनट आप ऐसे फेस देखिएगा।
इससे ज़्यादा सबूत और क्या चाहिए?
एक मिनट एक मिनट एक मिनट रुकिए।
सारस को आरिफ के अलावा कोई नहीं चाहिए।
आप लोग जरा फ़ोटो ले लीजिए।
Saras Pakshi का जो दिल होता है ना, बहुत ही सॉफ्ट होता है, बहुत ही सॉफ्ट।
भैया आप इस पेड़ के पास खड़े हो जाइए एक मिनट के लिए इस पेड़ के पास खड़े।
ये लोग प्यार के लिए जीते मरते हैं और ये Saras Pakshi आरिफ को अपना जोड़ा समझता है, ऐसा ही सबका कहना है। बहुत प्यार करता है दुनिया में हर किसी चीज़ से ज़्यादा, और इन दोनों को अलग रख दिया गया है और इतना दूर चिड़ियाघर ले गया है, शायद प्लान बना करके कि ऐसे इतना दूर में छोड़ना है कि ये सारस चाह करके भी आरिफ के घर ना जा सके, ढूंढ ना सके। Arif Gurjar पहली बार Saras Pakshi से मिलने के लिए पहुंचा है और आप देखेंगे आपकी आंखें नम हो जाएगी, कितना बेचैन है, लेकिन फिर भी मिलने नहीं दिया जाएगा ढंग से। पिंजड़े के बाहर से बस देखो, वो जो तड़प रहा है ना पक्षी, उस पक्षी के तड़पन को दूर नहीं करने देंगे ये लोग, एक बार गले नहीं लगाने देंगे। आप लोग क्या कहना चाहते हैं?
भैया आप लोग भी एक बार आ जाइए।
इन दोनों को एक हो जाना चाहिए ना, यानी कि जो पक्षी है आज़ाद कर देना चाहिए, आरिफ को दे देना चाहिए, क्योंकि वो आरिफ के अलावा किसी और के साथ खुश नहीं रह सकता। वो कैद में थोड़ी ना रखता था यार, वो तो खुला रहता था, उड़ के जंगल में भी जाता था, घर पे आता था, साथ में खाता था, रहता था, कोई पिंजड़े में बंद करके थोड़ी रखता था।
लेकिन पिंजड़ा में उल्टा यहाँ पर देखिए चिड़ियाघर में रखा हुआ है उत्तर प्रदेश सरकार के निर्देश पर। लेकिन ये गलत है, ये पाप है, पाप। ऐसी पाप ना करें। उत्तर प्रदेश के सरकार से मैं ये आ, योगी आदित्यनाथ जी से ये मैं निवेदन करता हूँ कि प्लीज़ इस पक्षी को आरिफ के हवाले कर दीजिए। यही कहना चाहूँगा, दोनों को एक दूसरे के हवाले कर दीजिए आप लोग प्लीज़।